जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत करता हूं। तो आज हम कवर करेंगे important apps and portals, जिसमें हम जानेंगे आपके एग्जाम में किस टाइप से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फॉर एग्जांपल, आपसे लास्ट ईयर पूछा गया था जन सामर्थ पोर्टल के बारे में, ठीक है। तो ये आपसे बहुत ईजी नहीं पूछा जाता है, अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो फिर नहीं पता है, ठीक है। देखिए, आपसे इस टाइप के ऑप्शन पूछ लिए जाएंगे कि किससे रिलेटेड है, ठीक है, कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है, आपसे इस टाइप का क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। और एक चीज़ और मैं बताता हूँ इससे रिलेटेड, आपसे हर बार है ना जो छोटा सा पोर्टल है, फॉर एग्जाम्पल जैसे घर पोर्टल है, ठीक है, घर पोर्टल्स के बारे में पूछ लिया जा सकता है इस बार, है ना, और मार्ग पोर्टल के बारे में पूछा जा सकता है, इनकी मिनिस्ट्री के बारे में पूछा जा सकता है। तो इस जो छोटे छोटे नेम्स है ना, उस टाइप से पोर्टल्स पूछे जाते हैं। कभी भी बहुत बड़ा जो पोर्टल है उससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो अपन डिस्कस करते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट पोर्टल्स हैं और ऐप्स हैं। तो बस इस वीडियो में बने रहिए, आपका एक क्वेश्चन बन जाएगा। सो फर्स्ट इंपॉर्टेंट पोर्टल देख लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है मार्ग पोर्टल, ठीक है। पहले तो अपन ये जानते हैं कि मार्ग पोर्टल कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है, ठीक है, इसके बारे में जानेंगे क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो मार्ग पोर्टल किसने लॉन्च किया है? Ministry of commerce and industry के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। अगर मैं बात करूं मार्ग पोर्टल, ठीक है, आपसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि मार्ग, in Marg portal R stands for, ठीक है, आपसे दे दिया जाएगा रेजिलेंस, ठीक है, रिजल्ट, कुछ भी रेसिस्टेंस दे दिया जाएगा, कुछ भी दे के आपको पूछ लिया जाएगा कि आर क्या स्टैंड करता है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए, mentorship, advisory, assistance, resilience and growth, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आपको पता होना चाहिए, है ना। अब ये मार्ग पोर्टल करेगा क्या, ठीक है, मार्ग पोर्टल क्या करेगा, जो भी मेंटरशिप प्रोग्राम्स चलते हैं स्टार्टअप्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में, उनको मेंटरशिप प्रोवाइड करेगा, ठीक है। और ये लाइव कब हो जाएगा? जनवरी 16 से, ठीक है। तो बेसिकली आपको पता है कि जनवरी के सारे करंट अफेयर्स अपने लिए इंपॉर्टेंट है, तो अपन इसको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट दे सकते हैं। मार्ग पोर्टल आपसे पूछा जा सकता है, आप ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। नेक्स्ट पोर्टल के बारे में डिस्कस करते हैं। सो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पोर्टल है घर पोर्टल, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्टल है। पहले तो अपन इसका फुल फॉर्म देखते हैं। इसका फुल फॉर्म है गो होम एंड रीयूनाइट, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको लॉन्च किसके द्वारा किया? इसको लॉन्च किया गया National Commission for Protection of Child Rights, ठीक है, NCPCR, ठीक है, NCPCR। पहले थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये एक स्टैच्यूरी बॉडी है, ठीक है, स्टैच्यूरी बॉडी है, एक्ट के थ्रू बनी हुई है। ये कब बनी थी? ये बनी थी 2007 में। कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है? ये आती है Ministry of Women and Child Development के अंदर, ठीक है। तो ये तो हो गया अपना NCPCR के बारे में, और इसको लॉन्च किया गया NCPCR ने।
अब ये पोर्टल हेल्प करेगा क्या reuniting Myanmar refugees back to their homes? नहीं, ठीक है, ये कुछ स्टेटमेंट नहीं है, आपको कंफ्यूज करने के लिए स्टेटमेंट ऐड ऑन किया था। तो ये सिर्फ ओनली वन स्टेटमेंट है, ठीक है, only one statement is correct. तो अपन बात करते हैं अब घर पोर्टल के बारे में, ठीक है। अपन ने इसका फुल फॉर्म देख लिया क्या है, इसका फुल फॉर्म है गो होम एंड रीयूनाइट। तो ये क्या करेगा, ये डिजिटल ट्रैकिंग करेगा एंड मॉनिटरिंग करेगा चिल्ड्रंस पे, ठीक है। पहली बात तो ये चिल्ड्रंस के लिए, ये भी ध्यान रखोगे आप। और क्या करेगा, जो भी चिल्ड्रंस जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम में है उनकी घर वापसी करवाएगा। अगर वो अलग कंट्री से हैं कोई, या अलग स्टेट से हैं या अलग डिस्ट्रिक्ट से हैं, तो उनकी घर वापसी की जाएगी, ठीक है। यही लिखा है इसमें, repatriated to the another country state district, तो उन जो भी जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम में चिल्ड्रन हैं, ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट पोर्टल देखते हैं, इस पर आप स्टार मार्क कर लीजिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो नेक्स्ट पोर्टल देखते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है भविष्य पोर्टल। अब भविष्य से अगर आप तुक्का लगाना चाहोगे तो आप शायद ये भी लगा दो कि यार education लोन मिल सकता है हमें, स्किल डेवलपमेंट के लिए शायद ये होगा पोर्टल, ठीक है, MSMEs के लिए हो सकता है, बट कोई शायद ये दिमाग ना लगाए कि ये शायद पेंशन के लिए भी हो सकता है, ठीक है। कुछ कुछ तुक्का मार के पेंशन इसका आंसर निकाल सकते हैं, बट ये आपको याद रखना है, जब desiretolearn आपके साथ है तो भविष्य पोर्टल आप ध्यान रखेंगे कि ये पेंशन से रिलेटेड है। तो अपन बात करते हैं, the government of India has launch an integrated pensioner portal जिसका नाम है Bhavishya for the central government pensioner. ये सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर्स के लिए this portal will act as a non stop solution for all the needs of pensioner. जितनी भी जो पेंशनर्स की प्रॉब्लम होती है तो एक नॉन स्टॉप सॉल्यूशन बनाया गया जिसका नाम है भविष्य, ठीक है। भविष्य पोर्टल आप ये याद रखने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट पोर्टल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। Consider the following statement about e Chhawani portal. पहले तो अपन ये डिस्कस करते हैं ये किसके लिए, ठीक है। तो ई छावनी पोर्टल अभी रिसेंटली न्यूज़ में आया था, to 5 more cantonment boards namely Agra, Ranikhet, Babina, Jammu and Kannauj, ठीक है। 5 मोर कंटेनमेंट्स के लिए आ रहा है और ये टोटल कितने कंटेनमेंट्स के लिए, तो ये है 62 कंटेनमेंट बोर्ड्स के लिए, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये पोर्टल क्या प्रोवाइड कर पाता है, ये प्रोवाइड करवाता है online municipal services. Online municipal services like, ठीक है, जैसे death certificates, water and sewage connection, trade licence, mobile toilet locators, ठीक है, इन सब चीज़ें जो होती हैं म्यूनसिपल सर्विसेज वो ये पोर्टल प्रोवाइड करवाता है। अब सेकंड स्टेटमेंट दिया है, the portal developed by slowly by स्लोली बाय कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर NIC के द्वारा बनाया गया है क्या ये सिर्फ? नहीं, तो ये बनाया गया है, एक तो इसमें इन्वॉल्व है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड भेल, ठीक है, और कौन है, ई गवर्नमेंट फाउंडेशन, ठीक है। मतलब ये सोलली नहीं बनाया कि इसके अकेले ने बनाया है कि NIC के द्वारा बनाया गया है, तो इसमें बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं, ठीक है। और अगर मैं बात करूं, is a citizen centric project of the director general of defence state ministry of defence, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रख सकते हैं। तो ई छावनी पोर्टल अपना कंप्लीट होता है और इसका आंसर सिर्फ ओनली वन है। और इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे IAS के एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिसमें आपको कंफ्यूज किया जाता है कि भाई 62 कंटेनमेंट बोर्ड्स, बट अब इस टाइप के थोड़े से हाई लेवल के क्वेश्चन CDS में भी पूछे जाने लगे, तो अपन उसके लिए रेडी रहेंगे। और आप बार बार मत पूछिए कि ये NDA के लिए भी है। देखिए NDA भी UPSC conduct करवाता है, तो ये डेफिनेटली NDA के लिए भी है, ठीक है। नेक्स्ट पोर्टल देखते हैं। सो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पोर्टल देखते हैं, which state has launch a common credit portal, जिसका नाम है सफल। देखिए सफल का फुल फॉर्म भी आप याद रख सकते हैं, simplified application for agriculture loans. ये किसके लिए सफल आपसे पोर्टल पूछ लिया जाए तो for the welfare of farmers, farmers के वेलफेयर के लिए ये पोर्टल लॉन्च किया गया। अब कौन सी सरकार ने लॉन्च किया गया वो भी जानना इंपॉर्टेंट है, तो वो है उड़ीसा गवर्नमेंट ने, ठीक है। उड़ीसा गवर्नमेंट ने ये हाल ही में लॉन्च किया गया था, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। इससे क्या होगा, जो लोन्स दिया जाता है फार्मर्स को वो इंक्रीज होगा, ठीक है, एक्सेस ईजिली वो एक्सेस कर पाएंगे लोन्स को, तो ये बनाया गया उड़ीसा सरकार के द्वारा। नेक्स्ट पोर्टल देखते हैं। सो नेक्स्ट पोर्टल है, इसरो ने डेवलप किया spatial data infrastructure geo portal. कौन सी यूनियन टेरिटरी में किया है, तो ये भी एक क्वेश्चन आपसे बन सकता है। तो ये किया लद्दाख में, ठीक है, लद्दाख में किया, जहाँ पे डार्क स्काई रिजर्व है। और अगर मैं बात करूँ साउथ की डार्क स्काई रिजर्व कहाँ पे खुली है, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे, ठीक है। और मैं क्या बता सकता हूँ इसमें, this portal will be use to find, access, distribute and contribute geospatial information and it associated geographical services, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रख सकते हैं, एक बार इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। बाकी बस आपको ये याद रखना है कौन सी यूनियन टेरिटरी स्टेट के लिए आ जाए, तो वो किया है लद्दाख के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट पोर्टल देख लेते हैं, बीमा सुगम पोर्टल, ठीक है। पहले तो अपन ये जान लेते हैं किसने अप्रूव किया है, तो ये अप्रूव किया है IRDAI के बारे में, ठीक है। IRDAI के बारे में भी अपन को जानना इंपॉर्टेंट है। Insurance regulatory and development authority, ठीक है। तो insurance regulatory and development authority ये एक स्टैच्यूरी बॉडी है, किसके अंडर आती है, ये आती है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर, ठीक है।
ये कब फाउंड हुई थी? ये फाउंड हुई थी 1999 में, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? इसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद में। बहुत बार इसका हेडक्वार्टर भी पूछा गया है और कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आती है ये भी पूछा गया है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। अब अपन इसके बारे में बात करते हैं बीमा सुगम पोर्टल, ये गवर्नमेंट ने किस लिए एड्रेस किया है? जो protection gap across life, health and general insurance है उसके लिए ये लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो IRDAI ने अप्रूव किया है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है पोर्टल। तो e platform to sell insurance and to view insurance plan, ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट पोर्टल के बारे में जान लेते हैं। This is the Yuva Sangam portal, ठीक है, युवा संगम पोर्टल, और ये इंपॉर्टेंट है, इसको इजी मत समझिएगा, आपके लिए क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा बनाया है। It is the initiative for cementing the bond between the north east and the rest of India. अब पोर्टल के बारे में जानते हैं, ठीक है। ये एक युवा संगम पोर्टल है, is a initiative of prime minister Narendra Modi. तो ये तो बेसिकली इंपॉर्टेंट हो गया है क्योंकि इनिशिएटिव है नरेंद्र मोदी जी का। तो ये क्या करेगा, जो भी नॉर्थ ईस्ट के रीजन बच्चे हैं, जो यूथ है, ठीक है, उसको रेस्ट ऑफ इंडिया से ज्वाइन करेगा, ठीक है। एक भारत श्रेष्ठ भारत बनाने का ये संकल्प लिया गया है, ठीक है। तो इसमें यह आप ध्यान रखेंगे, it is the initiative for the bond between the north east and the rest of India. तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो सही हो जाता है। सेकंड स्टेटमेंट है it has been launch by the ministry of social justice and empowerment, तो नहीं, ठीक है, ये लॉन्च किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ education के द्वारा, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ education के द्वारा। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कल कि युवा संगम पोर्टल कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो आप बोलेंगे मिनिस्ट्री ऑफ education के द्वारा। तो वन ओनली सही है, और आप इस लेवल के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं IAS level के, ठीक है। और ये CDS भी अपना ट्रेंड चेंज कर रहा है, तो आप इस लेवल के क्वेश्चंस एग्जाम में देख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं। सो नेक्स्ट पोर्टल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, which ministry unveil right to repair portal, ठीक है। आपने इसके बारे में शायद पढ़ा होगा, मैंने आपको डेली करंट अफेयर्स में पढ़ाया भी था। तो ये कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो ministry of consumer affairs food and public के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। अब अपन थोड़ा सा समझ लेते हैं इसके बारे में। जुलाई 2022 में क्या होता है, जुलाई 2022 में एक कमेटी बनती है, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के द्वारा एक कमेटी बनाई जाती है। निधि खरे इसको हेड करती हैं, जिसमें डेवलप किया जाता है कंप्रेहेंसिव फ्रेमवर्क, जिसमें आप राइट टू रिपेयर का एक कमेटी बनाई जाती है, ठीक है। ये तो हो गया जुलाई की न्यूज़, ठीक है। अब ये लॉन्च किस दिन हुआ है, ये लॉन्च हुआ है नेशनल कंज्यूमर डे के दिन, ठीक है। अब नेशनल कंज्यूमर डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो वो सेलिब्रेट किया जाता है 24 दिसंबर को। 24 दिसंबर को नेशनल कंज्यूमर डे सेलिब्रेट किया जाता है। तो एक तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो गई आपके लिए। अब अपन बात करते हैं कि ये राइट टू रिपेयर पोर्टल है क्या। अब देखिए, आप कुछ भी मोबाइल फ़ोन वगैरह खरीदते हैं, है ना, तो उसमें एक मैनुअल आना चाहिए। इनकी ये बात है कि एक मैनुअल आना चाहिए कि खुद से ही हम रिपेयर कर पाएँ उस चीज़ को, है ना, या फिर हम थर्ड पार्टी के थ्रू हम रिपेयर करवा पाएँ, ठीक है। तो ये है राइट टू रिपेयर। अभी रिसेंटली ये mobile phones, electronic consumer durables, automobiles में किया गया है, कवर किया गया है, बट आने वाले टाइम में बहुत सारी चीज़ों में ये कवर किया जाएगा। तो बस आपको ये ध्यान रखना है, कमिटी तो आपको नहीं ध्यान रखना है, बस आपको ये मिनिस्ट्री याद रखना है, है ना। और राइट टू रिपेयर के बारे में पूछ लें तो वो भी आप ध्यान रख सकते हो। नेक्स्ट पोर्टल देखते हैं। सो नेक्स्ट पोर्टल है, अमित शाह जी ने रिसेंटली लॉन्च की थी Prahari app for which force, ठीक है। प्रहारी ऐप ये लॉन्च की गई थी बीएसएफ के लिए, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के लिए। और ये क्या करेगी प्रहारी ऐप? ये इनेबल करेगी jawans to access personal information and information related to the accommodations, Ayushman, CAPF and leaves on their mobile, ठीक है। ये ऐप क्या करेगी? अकोमोडेशन से रिलेटेड सारी चीज़ें बताएगी, पर्सनल इंफॉर्मेशन यहाँ पे रखेगी जवान्स की, ठीक है, और आपकी कितनी कितनी सारी चीज़ें स्टोर करके रख सकती है ये ऐप प्रहारी ऐप। तो आपसे पूछा जा सकता है कौन सी फोर्स के लिए की गई है, तो ये रिसेंटली की गई है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के लिए, ठीक है। नेक्स्ट पोर्टल देखते हैं। सो नेक्स्ट ऐप है which ministry ने लॉन्च की थी कनन प्रहारी ऐप, ठीक है। कनन प्रहारी ऐप रिसेंटली लॉन्च की गई थी, तो ये लॉन्च की गई थी मिनिस्ट्री ऑफ कोल के द्वारा, ठीक है। तो बस ये आप ये चीज़ ध्यान रखेंगे, मिनिस्ट्री ऑफ कोल के द्वारा। नेक्स्ट पोर्टल देखते हैं। सो नेक्स्ट पोर्टल है रिसेंटली लॉन्च यूविन प्रोग्राम, ठीक है। This is kind of a portal और प्रोग्राम बोल सकते हैं अपन। तो ये किसके लिए लॉन्च किया गया था? जैसे कि आपको पता है आफ्टर कोविन, ठीक है, आपने एक पोर्टल के बारे में सुना होगा कोविन। ये क्या करेगा? ये डिजिटाइज करेगा यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, ठीक है। अब इसमें यूविन क्यों दिया गया? The programme to digitise India universal immunisation programme UIP has been launched in a pilot mode in 2 districts of each state and union territory. सारी जो भी स्टेट्स हैं उसकी 2 डिस्ट्रिक्ट्स में ये लॉन्च किया गया यूविन प्रोग्राम, ठीक है। इसमें ये क्या करेंगे? ये डिजिटाइज करेंगे यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन को, ठीक है। तो आप ये चीज़ ध्यान रखेंगे। आपसे पूछा जा सकता है कि the programme to digitise Indian youth, ठीक है, डिजिटाइज रूरल डेवलपमेंट। तो आपको कंफ्यूज करने के लिए बहुत सारी चीज़ें दे सकते हैं, बट अपन को टिक लगाना है सही आंसर पे, ठीक है। सो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ आप एक लाइक कर सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो आपका रैंक्स एंड इंडेक्स पे होने वाला है, वो डेफिनेटली बन चुका है, बस उसे अपलोड करने की देरी है। So this video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। जय हिंद, जय भारत।